बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, we are going to start the embryology of reproductive system. तो हम चलते हैं अपने नोट्स की तरफ दोबारा। तो ये आ गए हमारे नोट्स। अब सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले हम पढ़ेंगे ये वाली डायग्राम। अब ये डायग्राम आपको ऐसे समझ नहीं आ सकती जब तक आपकी बेस नहीं बनी होगी। तो फिलहाल हम बिल्कुल एबीसी से स्टार्ट करते हैं कि जहां से इंसान ने बन, इंसान बनना शुरू होता है, मतलब कि फर्टिलाइजेशन पे। तो हम नोट्स खोलते हैं और एक न्यू पेज क्रिएट कर लेते हैं। ओके जी, तो हम पढ़ते हैं एम्ब्रियोजेनेसिस कि सबसे पहले जो हमारी जो बेबी है वो बनना कहाँ से स्टार्ट होता है। तो माशाल्लाह आप सब एफएससी मैट्रिक करके आए हो तो आप सबको पता है कि जो सबसे पहले क्या होती है, फर्टिलाइजेशन होती है। जब फर्टिलाइजेशन होती है तो क्या होता है, तो देखो फर्ज करो कि ये क्या है, एग है, ठीक है, this is egg. Egg कौन बनाता है? फीमेल की ओवरीज बनाती हैं, ठीक है, फीमेल की ओवरीज बनाती हैं। और मेल का क्या आता है, स्पर्म आता है। और ये कहाँ पे आता है, फ्लोपियन ट्यूब में, ठीक है। फ्लोपियन ट्यूब में क्या होती है, फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होती है, फ्लोपियन ट्यूब में। फर्ज करें ये क्या है, एग है, ठीक है, ये क्या है, एग है। मैं बिल्कुल स्टार्ट से स्टार्ट करने लगा हूं ताकि आप सबको समझ आ सके। तो इसमें आपने देखना है कि जो एग है, जो एग है वो कहाँ से आता है, फीमेल से आता है। अब जो मेल है उससे क्या आएगा, उससे स्पर्म आएगा। तो फर्ज करो ये क्या है, एक स्पर्म है। तो क्या हुआ कि सबसे पहला जो प्रोसेस होता है जहां से इंसान बनना स्टार्ट होता है उसको हम कहते हैं फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन क्या है कि जो फीमेल का एग होता है जो और जो मेल का स्पर्म होता है ये आपस में मिलते हैं और इनकी क्या होती है, फर्टिलाइजेशन। जो स्पर्म होता है वो फर्टिलाइज करता है एग को, फर्टिलाइज करता है एग को। लेकिन यहाँ पे एक एमसीक्यूज आता होता है कि फर्टिलाइजेशन होती कहाँ पे है, तो आपने कहना है फ्लोपियन ट्यूब में, आपने कहना है फ्लोपियन ट्यूब में। लेकिन अगर आपको कहते हैं कि जरा और बताएं कि फ्लोपियन ट्यूब में कहाँ पे होती है, तो आपने कहना है ए आई जंक्शन, ठीक है, ए आई जंक्शन। जो फर्टिलाइजेशन होती है वो कहाँ पे होती है, ए आई जंक्शन में, ए आई जंक्शन। अब ए आई जंक्शन क्या है, ampulla isthmus, ampulla isthmus junction. जहां पे एम्पूला और इस्थमस मिल रहे होते हैं वहां पे फर्टिलाइजेशन होती है। वहां पे क्या होती है, फर्टिलाइजेशन। और अगर आपको एम्पूला और इस्थमस का नहीं पता तो हमने ये कल और परसों anatomy में पढ़ना है, टेंशन नहीं लेनी। फिलहाल ये एमसीक्यूज है कि फर्टिलाइजेशन आपकी कहाँ पे होती है, ए आई जंक्शन में होती है, ए आई जंक्शन में फर्टिलाइजेशन हो गई। यहां से हमारे डे स्टार्ट होते हैं, बेबी यहां से बनना स्टार्ट होता है, तो इसको हम कहेंगे जीरो डे, ठीक है। जो पहले दिन क्या होगा, पहले दिन क्या होगा जी, फर्टिलाइजेशन होगी। यहां तक आपको समझ आ गई होगी, मुझे पता है। हम आगे चलते हैं। अब क्या होगा कि ये जो ये जो फर्टिलाइज्ड एग है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं जाइगोट। इसको हम क्या कहते हैं, जाइगोट। और ये क्या है, जाइगोट है, ठीक है, जाइगोट। अब जाइगोट में क्या आता है, आप सबको पता है कि जाइगोट में एक न्यूक्लियस बनेगा, दो न्यूक्लियस बनेंगे, दो प्रो न्यूक्लियस बनेंगे, एक मेल फीमेल। उसको छोड़ें, फिलहाल आप ये समझे कि जो फर्टिलाइज्ड एग होता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं जाइगोट, उसको हम कहते हैं जाइगोट। अब ये जो जाइगोट है ये पहले दिन है, ये पहले दिन का सेल है। अब क्या होगा, ये जो जाइगोट है ना, ये जाइगोट जब एक दिन गुजरेगा, ये बहुत बेसिक बातें हैं, मतलब ये बिल्कुल एबीसी से मैं पढ़ा रहा हूँ। ये जो जाइगोट होगा, ये जाइगोट जब एक दिन गुजर जाएगा, फर्टिलाइजेशन को जब एक दिन गुजर जाएगा, तो एक दिन के बाद इसमें क्या होगी, फर्स्ट क्लीवेज। फर्ज करो कि ये आपका जाइगोट था, ठीक है, ये आपका जाइगोट था, तो इसमें क्या होगी, फर्स्ट क्लीवेज। क्लीवेज हम कहते हैं तोड़ टूट जाता है, ठीक है, एक दरार सी आ जाती है। तो जो फर्स्ट डे का जाइगोट होगा उसमें एक दिन के बाद क्या होगी, जाइगोट में एक दरार आएगी जिसको हम कहते हैं क्लीवेज, इसको हम कहते हैं फर्स्ट क्लीवेज। इस क्लीवेज की वजह से ये जो जाइगोट है ये टू सेल्स में डिवाइड हो जाएगा। ये देखो, एक ये सेल और एक ये सेल, टू सेल में डिवाइड हो गया। ये क्या हो गया, टू सेल में डिवाइड हो गया। अभी जब ये टू सेल में डिवाइड होगा तो इसको हम कहते हैं टू सेल स्टेज। एक दिन के बाद जो आपका सेल होता है वो किसमें चला जाता है, टू सेल स्टेज में, टू सेल स्टेज में। उसके बाद जब दो दिन गुजरते हैं, ठीक है, जब दो दिन गुजरते हैं फर्टिलाइजेशन को, तो उसके बाद क्या होता है, ये फर्ज करो कि ये क्या था, जाइगोट था, तो इसमें क्या होगी, पहले तो इसमें एक दिन के बाद फर्स्ट क्लीवेज हुई थी, दो दिन के बाद क्या होगी, सेकंड क्लीवेज होगी, और ये इसके कितने सेल्स बन जाएंगे, एक, दो, तीन और चार, ठीक है, तो चार सेल्स बन जाएंगे। जो जाइगोट था वो किसमें कन्वर्ट हो गया, फोर सेल में, इसको हम कहते हैं फोर सेल स्टेज। जो टू सेल थी उसको हम कहते हैं two cell stage, two cell stage, और जो चार सेल थे उसको हम कहते हैं four cell stage, four cell stage होगी। ओके, हम आगे चलते हैं। अब दो दिन गुजर गए, दो दिन के बाद आपका जो जाइगोट है वो कितने सेल बन गया है, चार सेल बन गए हैं। उसके बाद क्या होता है, दो दिन के बाद, दो दिन के बाद जब तीन से चार दिन गुजरते हैं, ठीक है, दो दिन के बाद जब तीन से चार दिन गुजरते हैं, ठीक है, तीन से चार दिन गुजरते हैं तो क्या होता है, तीन से चार दिन के बाद क्या होता है कि फर्ज करो ये आपका जाइगोट था, इसमें काफी ज्यादा क्लीवेज होती है, ठीक है, इसमें काफी ज्यादा क्लीवेज बनती है। फर्ज करो एक ये हो गई, एक ये हो गई, एक ये हो गई, इसमें काफी ज्यादा क्लीवेज बनती हैं और इसमें काफी ज्यादा सेल्स बन जाते हैं। पहले दो थे, फिर चार हुए, फिर काफी ज्यादा हो गए। जब काफी ज्यादा सेल्स हो गए तो it looks like ball of cells, इसको हम कहते हैं बाल ऑफ सेल्स, एक गेंद है, ठीक है, बाल ऑफ सेल्स, एक सेल्स की क्या है, गेंद है। और इस बाल ऑफ सेल्स को हम क्या कहते हैं, मरूला। इस बाल ऑफ सेल को हम क्या कहते हैं, मरूला। तो आपने बड़ा आज तक बचपन तक से सुनते आ रहे हो कि मरूला, ब्लास्टोला, लेकिन आपको आज तक समझ नहीं आई। लेकिन आज के बाद इंशाल्लाह आपको ये बात कभी कंफ्यूज नहीं करेगी कि मरूला क्या होता है, ब्लास्टोला क्या होता है, ब्लास्टोसिस्ट क्या होती है। तो इसको आपने सिर्फ गौर से सुनना है। सबसे पहले क्या हुआ, एग था, उसके सा, उस, उस, उसको फर्टिलाइज किया किसने, स्पर्म ने, ठीक है, उसको फर्टिलाइज किया किसने, स्पर्म ने। Then वो कन्वर्ट हुआ जाइगोट में। एक दिन गुजरा ही था कि उसमें एक क्लीवेज आ गई जिसको हम कहते हैं फर्स्ट क्लीवेज। उस, जब वो क्लीवेज आई तो उसने दो में डिवाइड कर दिया, तो two cell stage, two cell stage. दो दिनों के बाद सेकंड क्लीवेज आई, तो दो दिनों के बाद अगर आपसे कोई बंदा पूछे कि जो जाइगोट होता है वो कितने सेल का होता है, तो आपने कहना चार सेल का। उसके बाद जब तीन से चार दिन गुजरे, जब तीन से चार दिन गुजरे तो जो ये, ये जो जाइगोट था इसमें बंडल ऑफ सेल्स बन गए, काफी ज्यादा सेल्स बन गए, तो इसको हम कहते हैं बाल ऑफ सेल्स। और उसको हम क्या कहते हैं, मरूला। मरूला का मतलब होता है बाल, ठीक है, मरूला का मतलब होता है बॉल ऑफ सेल, ठीक है। तो इसको आपने याद रखना है। जरा मुझे शाबाश जल्दी से बताएं कि ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट समझ आया है या कोई मसले वाली बात रह गई है, जल्दी बताएं। जी डॉक्टर सैयद आसिम, ये सिक्सटीन सेल, सेल, सेल स्टेज भी हो सकती है और उससे ज्यादा भी हो सकती है। चलें जी, सबको समझ आ चुकी है। नॉर्मली फर्टिलाइजेशन इजैकुलेशन के कितने, कितने दिन बाद होती है?
जी डॉक्टर काशिफ, हम फर्टिलाइजेशन की बात करते हैं। फिलहाल आप embryology थोड़ा सा मैं इसको पढ़ा लूं, फिर मैं आपको फर्टिलाइजेशन की डिटेल बताता हूँ। इसको हमने आगे जाके भी पढ़ना है। फिलहाल आज जो आपका मेन मकसद है ना, आपने अपना embryology में कंसेप्ट क्लियर करना है, embryology में कंसेप्ट क्लियर करना है। उसके अलावा बाकी जो बातें हम आगे आगे पढ़ेंगे, आगे अभी ये बहुत सिस्टम पड़ा हुआ है, तो इसमें आपको बहुत मजा आएगा पढ़ के। अच्छा, अब क्या हो गया कि जब तीन से चार दिन गुजरे तो जो हमारा जाइगोट था उसको हम क्या कह रहे हैं, मरूला कह रहे हैं। उसको हम क्या कह रहे हैं, मरूला। और मरूला क्या होता है, जो मरूला क्या होता है, morula is ball of cells, morula is ball of cells. Doctor Maria कह रही है सर सिर्फ एम्पूला भी हो सकता है। देखो अगर आपसे मतलब फुल डिटेल में कोई बंदा आंसर पूछे तो आपने कहना ए आई जंक्शन, इस्थमस, इस्थमस और एम्पूला का जंक्शन। लेकिन अगर आप, अगर आप उसमें ए आई जंक्शन ऑप्शन नहीं होता तो फिर आपने एम्पूला की तरफ जाना, फिर आपने एम्पूला की तरफ जाना। लेकिन इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है that is A I junction. Fertilization कहाँ पे होती है, ए आई जंक्शन पे होती है, ठीक है, ए आई जंक्शन पे होती है। तो इसको हम आगे लेके चलते हैं विदाउट टाइम वेस्टिंग। जो मरूला है, अब मरूला क्या होगा, ये जो मरूला है जब आ, अब कितने दिन गुजर गए हैं, तीन से चार दिन गुजर गए हैं फर्टिलाइजेशन को, लेकिन उसके बाद हमारी कहानी स्टार्ट होती है। अब कहानी कैसे स्टार्ट होती है इसको जरा गौर से देखना, अभी तो बातें आसान थी ना, अभी थोड़ा सा मामला सीधे होंगे। जब आपके पांच दिन गुजरते हैं, जब फाइव डेज गुजर जाते हैं किसको, फर्टिलाइजेशन को, बेबी, बेबी की उम्र कितनी हो गई है, पांच दिन हो गई है। जो बेबी माँ के यूट्रस में है उसको पांच दिन गुजर चुके हैं, यूट्रस में नहीं अभी आया, अभी वो यूट्रस में आ रहा है। अब पांच दिन के बाद क्या होता है, पांच दिन के बाद बनता है ब्लास्टूला, ठीक है। पांच दिन के बाद क्या बनता है, ब्लास्टूला। और ब्लास्टूला किस तरह का होता है ये मैं आपको बना देता हूं। देखो ब्लास्टूला में भी क्या होगा, ब्लास्टूला भी क्या होगा, बंडल ऑफ सेल होगा। फर्ज करो कि ये क्या है, एक हमारा सेल है, ठीक है, और इसके इर्द गिर्द यहाँ पे बहुत ज्यादा सेल्स होंगे, ठीक है। इसकी जो दीवारें होंगी वो बहुत ज्यादा, उसमें छोटे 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 सेल्स होंगे। लेकिन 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 जो इंसान है, बाकी हम जानवरों की नहीं बात कर रहे, जानवरों में डिफरेंट होता है, लेकिन जो इंसान है इसमें यहाँ करके, ठीक है, इसमें यहाँ करके एक बंडल ऑफ सेल होगा, इसमें यहाँ करके एक बंडल ऑफ सेल होगा। दोबारा सुने, आपको समझ नहीं आई मुझे पता है। जो मरूला होगा, जब वो पांच दिन उसकी उम्र हो जाएगी, जब जो जाइगोट है उसकी पांच दिन उम्र हो जाएगी, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा कि एक नया सेल बनेगा। मतलब वो जो सेल है खुद को अरेंज करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो क्या क्या होगा। अब होगा क्या कि जो इसके ये जो सेल है इसकी बाउंड्री किससे मिलकर बनी होगी, इस, इस इन सेल्स को हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। इसको हम पढ़, पढ़ेंगे आगे जाके भी, ट्रोफोब्लास्ट। इसको आपने अपनी बुक पे लाजमी बनाना है, वरना आपको ये कल ही भूला होगा। तो ट्रोफोब्लास्ट। और ये जो मैंने मैस बनाया है, जो मैं ग्रीन से बनाने लगा हूं, इस ये जो ग्रीन से होते हैं ये वाले सेल्स, ठीक है, ये काफी ज्यादा सेल्स इधर पड़े होते हैं एक साइड की तरफ, इसको हम कहते हैं इनर सेल मैस। बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। और इंसान का किससे मिलके, इंसान कहाँ से बनता है, इनर सेल मैस से बनता है, इनर सेल मैस। दोबारा सुने, मैं एक दफा दोबारा रिपीट करता हूं। जो ब्लास्टूला होता है, जो ब्लास्टूला होता है, इसको हम ब्लास्टोसिस्ट भी कहते हैं। अब क्या है कि जो ब्लास्टूला होता है इसकी साइडों पे क्या होते हैं, ट्रोफोब्लास्ट। इसकी साइडों पे इसकी जो बाउंड्री होती है, it is made up of trophoblast, trophoblast. और इसकी एक तरफ ना बहुत एक गुच्छा होता है सेल्स का, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं इनर सेल मैस। इसको ध्यान से समझना है, यहीं से हमारी कहानियां स्टार्ट होनी है।
जब पांच दिन गुजर जाते हैं तो पांच दिन के बाद क्या होता है कि ब्लास्टुला बनता है। ब्लास्टुला में क्या क्या होता है, उसकी जो बाउंड्री होती है it is made up of trophoblast, और आपकी जो उसके अंदर क्या होता है, इनर सेल मैस। ये जो ट्रोफोब्लास्ट है ये किसके साथ अटैच हो जाता है, ये प्लेसेंटा में कन्वर्ट हो जाता है, ये यूट्रस के साथ अटैच होता है। It is use for implantation, ठीक है। तो ये इम्प्लांट होता है। अगर आपसे कोई बंदा पूछे कि यार बताएं कि जब फर्टिलाइजेशन हो जाती है तो उसके कितने दिन के बाद, उसके कितने दिन के बाद जो हमारा जाइगोट है, जो हमारा एम्ब्रियो है, वो वो इम्प्लांट होता है, तो आपने कहना है छह से दस दिन। सारी बुक्स ये लिखती हैं छह से दस दिन, लेकिन आपकी first aid ने I think five days लिखा है, तो आपने जो इसकी रेंज लिखनी है छह से दस दिनों के अंदर अंदर जब फर्टिलाइजेशन होती है तो छह से दस दिनों के अंदर अंदर क्या होता है, इम्प्लांटेशन होती है। जो यू, जो आ, हमारा जाइगोट होता है वो अटैच हो जाता है किसके साथ, यूट्रस के साथ, यूट्रस की दीवार के साथ अटैच हो जाता है। अभी फिलहाल कॉन्सेप्ट सीखें, फिर फिर मैं आपको डायग्राम पे लेके चलता हूँ कि आपकी बुक ने क्या बनाया हुआ है। तो ब्लास्टोस ब्लास्टुला की समझ आ गई है, इसको हम कहते हैं ब्लास्टोसिस्ट भी कहते हैं। ये एक कैविटी है। कैविटी क्या है कि देखो साइडों पे क्या है, ट्रोफोब्लास्ट, और ये ट्रोफोब्लास्ट क्या करते हैं, ये वाटरी फ्लूइड स्क्रीट करते हैं। वाटरी फ्लूइड को क्या करते हैं, स्क्रीट करते हैं, जिसको हम कहते हैं ब्लास्टो ब्लास्टोसील, ठीक, ब्लास्टो, इसको हम क्या, ये जो कैविटी है इसको हम कहते हैं ब्लास्टोसील। ये खाली जगह जो है इसको हम कहते हैं ब्लास्टोसील। और ये जो आपका दरमियान में वाटरी फ्लूइड कौन स्क्रीट करते हैं, ट्रोफोब्लास्ट। ट्रोफोब्लास्ट क्या करते हैं, वाटरी फ्लूइड स्क्रीट करते हैं इनटू the cavity, जिसको हम क्या कहते हैं, ब्लास्टोसील फ्लूइड, ब्लास्टोसील फ्लूइड कहते हैं। तो अब मुझे जल्दी से बताएं कि आपको ब्लास्टुला की समझ आई है, क्योंकि यहां से इंसान बनना स्टार्ट होता है। जल्दी बताएं, यहां तक बातें क्लियर हैं, कोई मसले वाली बात तो नहीं रह गई? जल्दी बताएं जी। तकरीबन सबको समझ आ रही है। आज मैं इसको जल्दी जल्दी पढ़ाऊंगा ताकि आपको हम अच्छे से इसको कवर कर सकें, ठीक है। तो I hope कि आपने बातें समझ ली हैं। ये बिल्कुल एबीसी ऑफ embryology है, जहां से आपकी embryology स्टार्ट होती है। तो ये कॉन्सेप्ट आप सबको लाजमी आना चाहिए। कहां से स्टार्ट होती है? सबसे पहले क्या हुई, फर्टिलाइजेशन हुई, जीरो डे। उसके बाद जब एक दिन गुजरा तो उसमें क्या हुई, फर्स्ट क्लीवेज हुई, जिसको हम कहते हैं टू सेल स्टेज। उसके बाद दो दिन गुजरे तो उसमें सेकंड क्लीवेज हुई, जिसको हम कहते हैं फोर सेल स्टेज। फिर तीन से चार दिन गुजरे तो क्या बना, मरूला बना। मरूला हम किसको कहते हैं, ball of ball of cells को कहते हैं। उसके बाद पांच दिन गुजरे तो क्या बना, ब्लास्टुला। यहां से इंसान बनना स्टार्ट होता है। उसमें जो ब्लास्टुला होता है इसमें क्या क्या क्या, क्या स्ट्रक्चर होते हैं, साइडों पे ट्रोफोब्लास्ट होते हैं और उसके एक साइड पे क्या होते हैं, एक गुच्छा होता है सेल्स का, जिसको जिसको हम कहते हैं इनर सेल मैस, जिसको हम क्या कहते हैं जी, इनर सेल मैस। अब देखो, अब जरा गौर करना है, यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। अब थोड़ा सा गौर करना है आपने। अब मैंने क्या किया, ये जो ब्लास्टुला है ये क्या हुआ, इम्प्लांट हुआ। ये क्या हुआ, इम्प्लांट हुआ। ट्रोफोब्लास्ट यूट्रस के, यस डॉक्टर मारिया आप सही कह रही हैं, जो ट्रोफोब्लास्ट होगा वो यूट्रस की वाल के साथ अटैच होगा। इसको हम आगे जाकर पढ़ेंगे, जब मैं आपको प्लेसेंटा पढ़ाऊंगा मैं आपको इसको समझाऊंगा। अभी फिलहाल आपने आज का जो कंसेप्ट है that is embryology. Embryology में कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, बाकी हम बाद में देखेंगे। ये सिस्टम काफी मजेदार सिस्टम है, लेकिन अगर आप पढ़, पढ़ने वाले हो तो। अच्छा खैर, अब हम देखते हैं कि ब्लास्टुला में क्या क्या चीजें हैं। तो साइडों पे क्या होगा, ट्रोफोब्लास्ट होगा, एक साइड पे क्या होगा, इनर सेल मैस होगा। अब जरा गौर करना है कि मैं किस चीज को निकालने लगा हूं। देखो जो मैं इसको ना किसी और कलर से बनाता हूं। देखो ये जो चीज है, ये वाली चीज, ठीक है, ये जो चीज मैंने हाईलाइट की है, जिसको मैंने सर्कल किया है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं इनर सेल मैस। इसको मैंने उठा के, इसको मैंने उठा के यहाँ पे बनाने की कोशिश की है। जब क्या होता है, जब क्या होता है, जब हमारा, जब हमारे दो हफ्ते गुजर जाते हैं, पहले हफ्ते में क्या हुआ, पहले एक हफ्ते के बाद क्या हुई, इम्प्लांटेशन, मतलब एक हफ्ते में आठ दिन होते हैं ना, तो तकरीबन आठवें दिन या सातवें दिन क्या हुई, इम्प्लांटेशन। लेकिन जब फर्टिलाइजेशन को दो हफ्ते गुजर जाते हैं, जब फर्टिलाइजेशन को क्या कब कितने गुजरते हैं, टू वीक्स, फर्टिलाइजेशन को कितने गुजरते हैं जी, टू वीक्स गुजर जाते हैं। तो क्या होता है, जब टू वीक्स गुजरते हैं तो ये जो इनर सेल मैस है ना, ये जो इनर सेल मैस मैंने हाईलाइट किया है, इसको अब मैं उठा के इधर बनाने लगा हूं, और ये जो इनर सेल मैस है ये दो लेयर्स बनाएगा। दोबारा सुने, ये जो इनर सेल मैस है दो हफ्तों के बाद दो लेयर्स बनाएगा, दो हफ्तों के बाद दो लेयर्स बनाएगा, टू वीक्स के बाद टू लेयर्स बनाएगा। वो लेयर्स कौन कौन सी होंगी, फर्ज करो ये जो ऊपर वाली लेयर होगी वो उसके सेल्स इस तरह होंगे, ठीक है, जो ऊपर वाली लेयर होगी उसके सेल्स कुछ इस तरह हैं, ये क्या है, इट इज अपर लेयर, और उसके नीचे जो लेयर बनेगी उसको हम किसी और कलर से बना लेते हैं। और फर्ज करो ये क्या है, नीचे वाली लेयर है, और इनके दरमियान ना बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है। इसको ध्यान से समझना, ये बहुत लोगों को कंफ्यूज करता है। जो इनर सेल मैस था, जब मैंने जब दो हफ्ते गुजर गए तो उसको मैंने काफी ज्यादा जूम करके देखा और उसको मैंने साइड पे बनाने की कोशिश की, तो मुझे वो किस तरह का नजर आया, मुझे वो दो लेयर्स में नजर आया, एक ऊपर वाली लेयर और एक नीचे वाली लेयर। अब ऊपर वाली को हम क्या कहते हैं, एपी, ऊपर वाली को हम क्या कहते हैं, एपी। और ये क्या है, ब्लास्ट है। ब्लास्ट का मतलब होता है ऐसे सेल्स जो कि किसी नई चीज को बनाते हैं। तो चूंकि ऊपर वाली लेयर को हम क्या कहते हैं, एपी, तो ऊपर वाली लेयर को मैं क्या कह सकता हूं, एपी ब्लास्ट। ऊपर वाली लेयर को हम कह सकते हैं एपी ब्लास्ट, तो हम कह सकते हैं जो ऊपर वाली लेयर है उसको हम कहेंगे एपी ब्लास्ट, और जो नीचे वाली लेयर है उसको हम कहते हैं हाइपोब्लास्ट, उसको हम क्या कहेंगे, हाइपोब्लास्ट। तो इसको हम कहते हैं बाई लैमिनर डिस्क। बाई का मतलब होता है दो, लैमिनार का मतलब होता है कि लैमिना मतलब दोनों लाइन में है, ठीक है, एक लेयर में है। तो bilaminar disc, bilaminar disc कहां से बनी है, इनर सेल मैस से बनी है। एपीब्लास्ट और हाइपोब्लास्ट, और इनके दरमियान बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है, इसको मैं बना भी देता हूँ। इनके दरमियान क्या होती है, बेसमेंट मेम्ब्रेन होती है। ऊपर ऊपर वाली एपीब्लास्ट, नीचे वाली हाइपोब्लास्ट। अब क्या होगा, जब जैसे जैसे वो बेबी ग्रो करना शुरू होगा तो क्या होगा, जो एपीब्लास्ट है, जो एपीब्लास्ट है वो एक कैविटी बनाएगी, एपीब्लास्ट एक कैविटी बनाएगी इस तरह, ठीक है, एपीब्लास्ट एक कैविटी बनाएगी, और उसमें क्या होगा, उसमें क्या होगा, जो एपीब्लास्ट जो कैविटी बनाएगी उसको हम कहते हैं एमनियोटिक कैविटी, एमनियोटिक कैविटी। जो एपीब्लास्ट कैविटी बनाती है उसको हम कहते हैं एमनियोटिक कैविटी। और जो आपकी हाइपोब्लास्ट है, जो आपकी हाइपोब्लास्ट है उसको हम कहते हैं यॉक सैक। जो हाइपोब्लास्ट वाली जब कैविटी बनाएगी उसको हम कहते हैं यॉक सैक। तो शाबाश, जल्दी से मुझे बताएं कि इसकी समझ आई है या नहीं, बाई लैमिनार डिस्क की समझ आई है या नहीं। मैं इसको दोबारा भी एक्सप्लेन करता हूँ, सबको रिपीट करता हूँ इसको एक दफा, लेकिन मुझे बताएं थोड़ी थोड़ी समझ आ गई है।
ये डायग्राम आपने बहुत जगह पे देखी होगी, लेकिन आज तक आपको इसका हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ होगा कि ये बनती कहाँ से है। तो अब आई होप कि आपको आज के बाद इस बात में कंफ्यूजन नहीं रहेगी कि एमनियोटिक कैविटी कहाँ से बनती है, यॉक सैक कहाँ से बनता है। तो एक एक दफा इसको मैं रिपीट कर देता हूँ। देखो, हमने कहा कि जो हमारा ब्लास्टुला होता है, जो हमारा ब्लास्टुला होता है वो क्या होता है, जो ब्लास्टुला होता है उसमें दो चीजें होती हैं। ट्रोफोब्लास्ट, ट्रोफोब्लास्ट का क्या काम था, उसने जाके यूट्रस की दीवार के साथ चिपकना था, वो एक ग्लू का काम करता है, वो यूट्रस की वाल के साथ इम्प्लांट हो जाता है। लेकिन जो ब्लास्टुला है उसमें एक मैस होता है जिसको हम कहते हैं इनर सेल मैस, जो मैंने ये सर्कल किया है, इसको जब मैंने जूम करके देखा, काफी ज्यादा जूम करके देखा और इसको दरमियान में कट करके देखा, तो मुझे ये इस तरह का नजर आएगा। किस तरह का नजर आएगा कि इसमें दो लेयर्स होंगी, लेकिन दो हफ्तों के बाद इसमें टू लेयर्स होंगी, दो हफ्तों के बाद, टू वीक्स के बाद इसमें टू लेयर्स होंगी। ऊपर वाली लेयर को हम कहेंगे एपीब्लास्ट, नीचे वाली हम लेयर को क्या कहेंगे, हाइपोब्लास्ट। जो एपीब्लास्ट है वो एक कैविटी बनाती है, वो एक कैविटी बनाती है जिसको हम कहते हैं एमनियोटिक कैविटी। इसको आप बड़ी देर से सुनते आए हो कि यॉक सैक क्या होता है, एमनियोटिक कैविटी होती है। तो आज के बाद आपको कम से कम इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगी कि एमनियोटिक कैविटी क्या होती है और कहां से आती है। तो एमनियोटिक कैविटी कहां से बनती है, एपीब्लास्ट से बनती है। एपीब्लास्ट कहां से बनता है, उससे इनर सेल मैस से बनता है। और जो हाइपोब्लास्ट है वो क्या बनाता है, वो यॉक सैक बनाता है। वो क्या बनाता है जी, यॉक सैक बनाता है। अब ये तो हो गई दो हफ्तों की बात। जब दो हफ्ते गुजर जाते हैं, जब क्या होता है, दो हफ्ते गुजर जाते हैं, तो जो टू वीक्स जब गुजरते हैं तो इस, इसको हम कहते हैं bilaminar embryonic disc. Bilaminar embryonic disc में दो स्ट्रक्चर आपको मिलेंगे, एपीब्लास्ट मिलेगा और हाइपोब्लास्ट मिलेगा। और इसमें ये कितनी देर के बाद होता है, टू हफ्ते, दो, टू वीक्स, टू वीक्स के बाद ये स्ट्रक्चर बनता है। उसके बाद अब इसमें थोड़ा सा एक और बस मुश्किल काम है, फिर आपके लिए आसानी हो जाएगी। जब तीन हफ्ते गुजरते हैं, ठीक है, थ्री वीक्स, जब क्या होता है, थ्री वीक्स गुजरते हैं तो अब जो टू वीक्स के बाद क्या बनी थी, बाई लैमिनर, टू लेयर्स बनी थी। लेकिन थ्री जो जब तीन हफ्ते गुजरते हैं तो क्या होता है, जब तीन हफ्ते गुजरते हैं तो क्या होता है। अब मैंने क्या किया, अब मैं ना पहले आपको अपनी आपकी बुक पे लेके चलता हूं, फिर आपको मैं इसको तीन हफ्तों को समझाता हूं। तो हम आपकी बुक पे चलते हैं और जो बुक वाला है उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। तो बुक वाले ने भी सेम वही बातें बताई हैं जो मैंने आपको बताई हैं, लेकिन मैंने आपको थोड़ी ईजी करके बताई हैं। देखो क्या होगा, सबसे पहले उसने यही बताया हुआ है कि सेकेंडरी ओसाइट आएगा। ये सेकेंडरी ओसाइट इसने क्यों लिखा हुआ है मैं आगे जाके बताऊंगा कि इसमें एग क्यों नहीं इसने लिखा हुआ, इसको हम आगे जाके पढ़ेंगे। सेकेंडरी ओसाइट आएगा मतलब कि ये आ, आ गया आपका एग, ठीक है, ये है फीमेल का एग, और यहां से स्पर्म, स्पर्म आ गए मेल के, ठीक है, ये क्या है, स्पर्म है मेल के। क्या हुई डे जीरो में, क्या हुई, फर्टिलाइजेशन हुई, ऐसे ही है ना, फर्टिलाइजेशन हुई, क्या बना, जाइगोट बना, जाइगोट बना, फर्टिलाइजेशन हुई, जाइगोट बना। अब क्या हुआ कि जब एक दिन गुजरा था तो फर्स्ट क्लीवेज हुई, जब एक दिन गुजरा था तो क्या हुई, फर्स्ट क्लीवेज। तो ये देखो अगर आप गौर करें तो ये सेल कितने हैं, दो सेल हैं। उसके बाद इसको हम कहते हैं टू सेल स्टेज। एक दिन के बाद कितनी सेल स्टेज होती है, टू सेल स्टेज। एक दिन के बाद फर्स्ट क्लीवेज होती है।
जब दो दिन गुजरे, जब दो दिन गुजरे तो क्या हुआ, सेकंड क्लीवेज हुई। पहले एक क्लीवेज थी, अब पहले एक क्लीवेज थी, अब क्या हुई, सेकंड क्लीवेज। तो जो आपका सेल था, जो जाइगोट था, वो चार में डिवाइड हो गया, तो इसको हम कहते हैं फोर सेल स्टेज। इसको हम क्या कहते हैं, फोर सेल स्टेज। उसके बाद जब चार दिन गुजरे थे, तो जब चार दिन गुजरे तो क्या बना, मरूला बना। और मरूला हम किसको कहते हैं, बाल ऑफ सेल्स को। मरूला हम किसको कहते हैं, बाल ऑफ सेल्स को कहते हैं। उसके बाद जब पांच दिन गुजरे, जब पांच दिन गुजरे तो क्या बना, ब्लास्टोसिस्ट बना, ब्लास्टुला बना, ब्लास्टुला बना। और ब्लास्टुला को हम जरा जूम करते हैं तो ब्लास्टुला में क्या होगा, ब्लास्टुला में ये देखो जो साइडों पे सेल्स हैं ये वाले, इसको हम कहते हैं ट्रोफोब्लास्ट। इसको हम क्या कहते हैं, ट्रोफोब्लास्ट। इसको हम क्या कहते हैं, ट्रोफोब्लास्ट। और ये जो सेल्स हैं ये वाले सेल्स, इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं इनर सेल मैस। तो अब यहां तक आप I hope कि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रही कि ये क्या बना हुआ है, ब्लास्टोसिस्ट हम किसको कहते हैं। छह से दस, दस दिनों के दरमियान क्या होती है, आपकी इंप्लांटेशन होती है। ये एमसीक्यूज है कि इंप्लांटेशन कब होती है, छह से दस दिनों के दरमियान होती है, मत, मतलब कि पहले हफ्ते में इंप्लांटेशन होती है। ओके जी, अब हम देखते हैं कि ठीक है, हमें ये बात समझ आ गई है। अब उसने आगे क्या किया है, इसको थोड़ा सा गौर से समझना, बस ये आखिरी मुश्किल काम है आज की क्लास का, उसके बाद फिर आपके लिए आसानी हो जाएगी। देखो इंप्लांटेशन, इंप्लांटेशन में क्या होगा, अब उसने क्या किया है, अब उसने जो मैंने आपको बाई लैमिनर डिस्क पढ़ाई थी ना, देखो बाई लैमिनर डिस्क कैसी थी, फर्ज करो आपका ये क्या है, एपीब्लास्ट है, ये क्या है, एपीब्लास्ट है, और इससे क्या निकल रही थी आपकी एमनियोटिक फ्लू, एमनियोटिक कैविटी निकल था, नीचे आपका क्या था, हाइपोब्लास्ट, उससे क्या निकल रही थी, उससे आपकी निकल रही है जी यॉक सैक। तो इसी चीज को उसने अब दिखाया हुआ है उस डायग्राम में, इस डायग्राम को समझना है आपने। देखो उसने क्या किया है, उसने अगर आप गौर करें तो ये जो ब्लू ब्लू आपको पोर्शन नजर आ रहा है, इसको मैं और जूम करता हूं। देखो ये जो ब्लू ब्लू पोर्शन नजर आ रहा है, it is epiblast, it is epiblast. और जो नीचे येलो पोर्शन नजर आ रहा है, इसको हम कहते हैं हाइपोब्लास्ट। इसको हम क्या कहते हैं, हाइपोब्लास्ट। जो हाइपोब्लास्ट है वो जो कैविटी बनाता है उसको हम कहते हैं यॉक सैक। जो एपीब्लास्ट कैविटी बनाता है उसको हम कहते हैं एमनियोटिक कैविटी। उसको हम कहते हैं एमनियोटिक कैविटी, जिसमें एमनियोटिक फ्लूइड होता है। अब क्या हुआ, अब जब तीन हफ्ते गुजरते हैं, जब तीन हफ्ते गुजरते हैं तो अब उसने देख, देखो इधर गौर करना है कि उस चीज, किस, उसने किस चीज को कट किया है, उसने कौन सी स्लाइस कट किया है। देखो उसने क्या किया, उसने आ, जो आपका जाइगोट था उसको दरमियान में कट करके आपको दिखाया हुआ है कि इसमें क्या है, बाई लैमिनर। ये क्या है, बाई लैमिनर डिस्क है। ये क्या है जी, बाई लैमिनर डिस्क है। उसने आपको बाई लैमिनर डिस्क दिखाने की कोशिश की है, लेकिन उसने अब क्या किया है, उसने आपको ये जो बाई लैमिनर डिस्क है उसको उसने अलहदा करके दिखाया है। बाई लैमिनर डिस्क को उसने अलहदा करके दिखाया है और बाई लैमिनर डिस्क को उसने अब दरमियान में काटा है यहां से, ठीक है, यहां से कट करके आपको उसमें वो दरमियान से दिखा रहा है। ऊपर क्या होती है एपीब्लास्ट, नीचे क्या होता है हाइपोब्लास्ट। अब यहां से हमारी कहानी स्टार्ट होती है जब दिन पंद्रह दिन गुजर जाते हैं। जब क्या होता है, पंद्रह दिन गुजरते हैं या तकरीबन ती, तीसरा हफ्ता स्टार्ट हो जाता है, थर्ड वीक स्टार्ट हो जाता है। जब फर्टिलाइजेशन के बाद फर्टिलाइजेशन एज कितनी हो जाती है, थर्ड वीक, तो तब क्या होती है, परमेटिव स्ट्रीक बनती है। और ये मोस्ट कंफ्यूजिंग पॉइंट है आज की क्लास का, जो इस पॉइंट ने मुझे बड़ा तंग किया था। मैं आ, मैंने काफी embryology पढ़ने की कोशिश की थी, लेकिन मुझे प्रिमिटिव स्ट्रीक की समझ नहीं आती कि यार ये क्या चीज है। तो आज मैं आपको बिल्कुल आसान लफ्जों में बताऊंगा कि प्रिमिटिव स्ट्रीक क्या होती है। देखो एपीब्लास्ट हाइपोब्लास्ट होता क्या है, होता क्या है कि अल्लाह ताला की तरफ से, हमें नहीं पता मैकेनिज्म का, अल्लाह ताला की तरफ से होता क्या है कि एक ग्रूव बनता है, एक गड़ा बनता है, एक उभार सा बनता है। कहाँ पे बनता है? आपकी एपीब्लास्ट में। जो ब्लू है, जो ब्लू है इसमें एक उभार बनता है, ठीक है। जो ब्लू है इसमें क्या बनता है? एक उभार बनता है जिसको हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक। दोबारा सुने, प्रिमिटिव स्ट्रीक हम किसको कहते हैं? जो एपीब्लास्ट होती है ना, फर्ज करो ये एपीब्लास्ट है, ठीक है, फर्ज करो ये एपीब्लास्ट है, तो इसमें एक ना इस तरह एक घड़ा सा बनेगा जिसको हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक। डॉक्टर मारिया कह रही है ये किस पेज पे है? अ, पेज नंबर है जी पेज 636, पेज नंबर 636 है जहां से आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम स्टार्ट हो रहा है। अच्छा, जो एपीब्लास्ट है इसमें एक घड़ा सा बनता है जिसको हम क्या कहते हैं? प्रिमिटिव स्ट्रीक, जिसको हम क्या कहते हैं? Primitive streak. अब क्या होगा, अब उसने देखो ये उसने ओवरऑल आपको प्रिमिटिव स्ट्रीक दिखाई हुई है। अब उसने क्या किया, उसने आपको इधर दरमियान से कट करके आपको यहाँ पे दिखाया हुआ है कि अब होता क्या है। तो इधर थोड़ा सा उस पे, उस पे नहीं है, चलें सर लगता है हाँ न्यू एडिशन में है ये, I think पुराने एडिशन में नहीं है डायग्राम, तो आप इसको पीडीएफ फॉर्म में बुक को देख सकते हैं। अच्छा खैर प्रिमिटिव स्ट्रीक की मैं बात कर रहा था कि जो एपीब्लास्ट होगा उसमें क्या होगा, एक ना गढ़ा सा बनेगा जिसको हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक, जिसको हम क्या कहते हैं? Primitive streak. अब ये जो प्रिमिटिव स्ट्रीक है इसने आगे बड़े काम करने होते हैं। इस प्रिमिटिव स्ट्रीक को हम थोड़ा सा अभी अ, अ, इसको रोकते हैं क्योंकि हमने ये अभी पढ़ना है। देखो अगले पेज पे यही डायग्राम बनी हुई है ये वाली, तो अभी इसको हमने पढ़ना है। तो फिलहाल आपने अब जो प्रिमिटिव स्ट्रीक है यहाँ तक हजम करें कि जो एपीब्लास्ट होता है, एपीब्लास्ट में क्या बनता है, एक गढ़ा सा बनता है जिसको हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक। फिर हम इसको आगे जाके पढ़ते हैं कि ये प्रिमिटिव स्ट्रीक क्या होती है। फिलहाल यहाँ पे इसको हजम करें, हम तब तक ना रीडिंग कर लेते हैं थोड़ी। तो हम क्या करते हैं, हम रीडिंग करते हैं। देखो ये आपकी सारी बुक के बुक की बातें हैं जो अभी मैंने आपको बताई हैं। जरा मुझे जल्दी से बताएं कि आपको ये समझ डायग्राम की आई है या नहीं आई और कितने परसेंट आई है, जल्दी बताएं, शाबाश जल्दी बताएं, नहीं तो फिर मैं इसको रिवाइज करूं। डॉक्टर काशिफ को क्लियर हो गया है, बाकी भी बताएं जल्दी। ये बिल्कुल एबीसी ऑफ embryology, अगर आपको ये नहीं ना आती तो समझ कुछ भी नहीं आता। चलें जी, डायमंड क्लियर हो गया है, किसी को ए वन क्लियर हो गया है, बहुत अच्छी समझ आ गई है, मतलब कि अच्छी समझ आ गई है। चले माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, मेरी तो दुआ यही है कि आपको अच्छी से अच्छी समझ आए। खैर अब हम बातें करते हैं और अभी जो मैं आपको चीजें बताऊंगा एक्स्ट्रा उसको आपने बुक पे लिखना है, ये सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं। सबसे पहले क्या होता है, जब एक हफ्ता गुजरता है, जब फर्टिलाइजेशन को एक हफ्ता गुजरता है तो क्या होता है, जो आपका प्लेसेंटा होता है वो सक्रीट करता है एक हार्मोन जिसको हम कहते हैं बीटा एचसीजी। जो आपका प्लेसेंटा होता है वो सक्रीट करता है एक हार्मोन जिसको हम कहते हैं बीटा एचसीजी। जब भी, जब भी जो जाइगोट होता है वो इम्प्लांट हो जाता है, जब भी जाइगोट क्या होता है इम्प्लांट होता है तो क्या होता है, जब भी जो हमारा ब्लास्टोसिस्ट है वो इम्प्लांट होता है तो क्या होता है, एच सी, बीटा एचसीजी क्या होता है, सक्रीट होना शुरू होता है। और आपने एक लफ्ज सुना होगा प्रेगनेंसी स्ट्रिप, मतलब कि पाकिस्तान में, इवन के पाकिस्तान और पूरी दुनिया में अगर कोई लेडी प्रेगनेंसी चेक करना चाह रही है कि आया कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं, तो वो क्या करती है, वो प्रेगनेंसी स्ट्रिप चेक करती है, ठीक है, वो प्रेगनेंसी स्ट्रिप होती है। मतलब क्या होता है कि फर्ज करो फर्ज करो कि एक स्ट्रिप है और क्या आता है कि जो लेडी होती है वो अपना यूरिन के कुछ एक दो ड्रॉप्स उस, उस स्ट्रिप पे ना एक खास किस्म की जगह बनी होती है, तो अपने वो यूरिन के अपने वो यूरिन के ड्रॉप्स डालती है इस जगह पे, ठीक है। और वो जो स्ट्रिप होती है वो स्ट्रिप मेजर करती है, किसको मेजर करती है, बीटा एचसीजी को, ठीक है, बीटा एचसीजी को मेजर करती है। और अगर तो दो लाइनें शुरू शो हो जाएं तो इसका मतलब है कि वो लेडी क्या है, प्रेग्नेंट है। अगर एक लाइन शो हो तो इसका मतलब है कि उसमें कोई बीटा एचसीजी नहीं है यूरिन में, तो क्या होगा कि वो लेडी प्रेग्नेंट नहीं है। तो इस बात से हमने क्या सीखा कि जो प्रेगनेंसी स्ट्रिप होती हैं ये क्या करती हैं, दे डिटेक्ट बीटा एचसीजी, ये डिटेक्ट करती हैं किसको, बीटा एचसीजी हार्मोन को डिटेक्ट करती हैं। दोबारा सुने, जो प्रेगनेंसी स्ट्रिप बाजार से मिलती है तकरीबन सस्ती होती है, इतनी महंगी नहीं होती। और जो लेडी होती है वो अगर वो चेक करना चाह रही है कि प्रेगनेंसी मतलब कि वो प्रेग्नेंट है या नहीं, तो वो क्या करेगी, एक प्रेगनेंसी स्ट्रिप बाय करेगी और वो क्या करेगी, वो अपने यूरिन के ड्रॉप्स उस पर डालेगी। जब वो यूरिन उस पर जाएगा तो अगर तो दो लाइनें शो हो जाए तो इसका मतलब है वो प्रेग्नेंट है, अगर एक लाइन शो हो तो इसका मतलब है कि उसके यूरिन में कोई भी बीटा एचसीजी नहीं है। तो आपने याद रखना है जो लेडी होती है उसके जो बीटा यूरिन में बीटा एचसीजी कब आता है इसको हम देखते हैं। बीटा जब भी जब भी यूरिन में बीटा बीटा एचसीजी आएगा तो इसका मतलब है कि वो क्या है, प्रेग्नेंट है। तो प्रेगनेंसी के लिए बहुत ही आसान तरीका है कि अगर हम चेक करना चाह रहे हैं कि कोई लेडी प्रेग्नेंट है या नहीं, हम क्या करते हैं, प्रेगनेंसी स्ट्रिप टेस्ट करते हैं। प्रेगनेंसी स्ट्रिप टेस्ट क्या करती हैं, बीटा एचसीजी हार्मोन सिक्रीट कर बीटा एचसीजी हार्मोन को डिटेक्ट करती हैं। अब क्या होगा, अब क्या होगा, जो आपका प्लेसेंटा है ये सिक्रीट करता है बीटा एचसीजी। सर प्लेसेंटा सिक्रीट करवाता है या ट्रोफोब्लास्ट? डॉक्टर अदनान, ये अब अभी मैं आपको बताता हूँ, जो आपका प्लेसेंटा होता है इसके टू टाइप्स के सेल्स होते हैं, साइटोट्रोफोब्लास्ट एंड सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट। जो सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट होता है वो बीटा एचसीजी बनाता है। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया कि आज की क्लास सिर्फ embryology पे है, तो आप embryology पे आपने कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, बाकी बातें हमने आहिस्ता आहिस्ता पढ़नी है। लेकिन जो बीटा एचसीजी है, इस अगर लिख लें, आपके सेल्स होते हैं जिसको हम कहते हैं सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट, सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट ये सिक्रीट करते हैं, सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट। आगे हम पढ़ेंगे, इसकी टेंशन नहीं लेनी। अब ये तो होगी बात सीधी। अब जो बीटा एचसीजी है इसको मेजर करती है जी आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट। लेकिन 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 मसला कहां पे आता है, मसला आता है यहाँ पे जो अभी मैं बा, बात बताने लगा हूं। इसने एक लाइन लिखी हुई है, HCG secretions begin around the time of blastocyst implantation, blastocyst sticks on the day six. मतलब कि पहले हफ्ते जब फर्टिलाइजेशन होती है, फर्ज करें एक फीमेल है, उसने एक तारीख को इंटरकोर्स किया है, तो छह दिन के अंदर अंदर वो जो मर्जी कर ले वो कभी भी प्रेगनेंसी को नहीं देख सकती कि आया कि प्रेगनेंसी हुई है या नहीं, आया कि प्रेगनेंसी हुई है या नहीं, छह दिन के अंदर वो नहीं देख सकती। तो उसको हमेशा प्रेगनेंसी कब पता चलेगी, छह दिन के बाद पता चलेगी। लेकिन बात इतनी सिंपल होती तो फिर मसला ही क्या था। देखो जो बीटा एचसीजी है ये कौन बनाता है, आपका प्लेसेंटा बनाता है, सिंसिटियोट्रोफोब्लास्ट बनाते हैं। लेकिन जब क्या गुजरते हैं, जब एक हफ्ता गुजरता है, ठीक है, first week, after first week, एक हफ्ते के बाद आपका बीटा एचसीजी सिक्रीट होना शुरू होता है। एक हफ्ते से लेके दो हफ्ते तक, ठीक है, एक हफ्ते से लेके मतलब के तकरीबन टू वीक तक, टू वीक तक जो बीटा एचसीजी है वो यूरिन में नहीं आता। दोबारा सुने इसको, आप, मुझे पता है आप कंफ्यूज हो गए हो।
इसको दे, देखो मैंने आपको ये बताया है, इसको हम जरा अच्छे से लिखते हैं। जो ब्लड होता है, ठीक है, ब्लड जो फीमेल होगी, जो के मतलब जिसने इंटर कोर्स किया है, जब वो इंटरकोर्स करेगी, अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती है, अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती है तो एक हफ्ते के बाद, मतलब कि फर्ज करें उसने एक तारीख को क्या किया, इंटरकोर्स किया है, तो छह तारीख तक तो कोई ऐसा मेथड नहीं है कि जिसे हम ये चेक कर सके आया कि वो प्रेग्नेंट हुई है या नहीं। लेकिन छह तारीख तक, मतलब कि सिक्स डेज पे, जब छह दिन गुजर जाते हैं इंटरकोर्स को, छह दिन के बाद हम उस जो बीटा एचसीजी है उसको ब्लड में देख सकते हैं। उसको हम किस में देख सकते हैं, ब्लड में। उसको हम किस में देख सकते हैं, ब्लड में, ब्लड में। हम उसके यूरिन में नहीं देख सकते। तो अगर आपसे कोई बंदा पूछे या कोई बंदी पूछे कि मैंने एक तारीख को इंटरकोर्स किया था तो मैं कब चेक कर सकती हूँ कि मैं आया कि प्रेग्नेंट हूँ या नहीं, तो अगर इमरजेंसी में आप चेक करना चाहते हो तो आप उसका क्या करोगे, ब्लड बीटा एचसीजी टेस्ट करोगे। फिर अगर अगर एक हफ्ता गुजरा है तो एक हफ्ते के बाद ही आपको पता चल जाएगा कि यार ये प्रेग्नेंट है या नहीं। अगर उसका बीटा एचसीजी हाई है तो वो प्रेग्नेंट, अगर नहीं है तो नहीं है। लेकिन अगर वो कहती है कि मैं ब्लड टेस्ट नहीं करवाना चाहती, मैं यूरिन ये स्ट्रिप टेस्ट करवाना चाहती हूँ, स्ट्रिप टेस्ट, तो जो स्ट्रिप टेस्ट पॉजिटिव आता है, जो स्ट्रिप टेस्ट पॉजिटिव आता है वो आता है टू वीक्स के बाद। वो कब आता है, टू वीक्स के बाद। इसकी वजह क्या है, क्योंकि जो बीटा एचसीजी है ये टू वीक्स के बाद यूरिन में आना स्टार्ट होता है। पहले ये ब्लड में रेज होता है, देन यूरिन में आता है। एक देखो, एक हफ्ते के जो पहला हफ्ता है उसमें तो कुछ भी नहीं हो सकता, पहले हफ्ते में तो कोई आपके पास मेथड नहीं है जिससे आप प्रेगनेंसी चेक कर सके। लेकिन जब एक हफ्ता गुजरता है, सेकंड वीक स्टार्ट होता है, तो सेकंड वीक में आप किस किससे मेजर कर सकते हो, ब्लड से मेजर कर सकते हो। लेकिन जब दो हफ्ते गुजरते हैं तो दो हफ्ते के बाद आप क्या कर सकते हो, स्ट्रिप टेस्ट। तो अगर एक बंदी है, उसने अगर यकम को फर्स्ट को इंटरकोर्स किया है तो वो कम से कम पंद्रह तारीख के बाद बाद प्रेगनेंसी स्ट्रिप टेस्ट कर सकती है, उससे पहले वो नहीं कर सकती। अगर वो करना चाहती है उससे पहले तो वो छह तारीख के बाद ब्लड टेस्ट कर सकती है, प्रेगनेंसी स्ट्रिप टेस्ट वो नहीं करेगी, क्योंकि जो प्रेगनेंसी स्ट्रिप टेस्ट है वो दो हफ्तों के बाद पॉजिटिव आ सकता है। अगर वो दो हफ्तों के बाद इफेक्टिव होता है, दो हफ्तों में वो इफेक्टिव नहीं होता। तो मुझे शाबाश जल्दी से बताएं कि इसकी समझ आई है कि ये मैंने क्या पढ़ाया, वरना या ऊपर से गुजर गया। जल्दी बताएं, शाबाश। चलें ठीक है जी, I hope कि आपको समझ आ चुकी है। दोबारा सुने, यूरिन में बीटा एचसीजी कब आता है? यूरिन में बीटा एचसीजी कब आता है? एक हफ्ते के बाद। फर्ज करें यकम को उसने इंटरकोर्स किया है तो तकरीबन छह सात तारीख के बाद उसके ब्लड में आ जाएगा, ब्लड में उसके एक हफ्ते के बाद आएगा, लेकिन यूरिन में दो हफ्तों के बाद आता है। अगर वो प्रेगनेंसी स्ट्रिप करना टेस्ट जाती है तो पंद्रह दिन के बाद, पंद्रह से सोलह दिन के बाद उसका जो प्रेगनेंसी स्ट्रिप टेस्ट है वो पॉजिटिव आएगा। तो ये बातें अहम है, इसको आपने सीखना है, यही आपको प्रो प्लेयर बनाएंगी, यही जो आपके आसपास के स्टूडेंट हैं उनसे आपको डिफ्रेंशिएट करेंगी, ठीक है। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग बातें हैं और आप सारे माशाल्लाह नौजवान हो तो आपके नौजवान दोस्त आपको काफी ज्यादा अप्रोच करेंगे। और इवन के अब खैर मैं कभी अप, किसी बंदे की रिवील नहीं करता सीक्रेट, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इधर किर्गिस्तान में हमें काफी बल्कि काफी तो क्या दो तीन गर्ल्स ने अप्रोच किया था फॉर आप समझ सकते हैं मिस कैरेज के लिए, ठीक है। तो ख-, ए, हालात काफी खराब है, आप सबको भी पता है कि किर्गिस्तान में हालात काफी ज्यादा खराब है, इसलिए बच के रहें, अपने माँ बाप पे रहम करें और पढ़ें। इसके अलावा बाकी दूसरी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व ना हो। सर ओवुलेशन के डेज पे तो डिपेंड करता है ना, eleven sixteen days high risk of pregnancy. Doctor Maria ये जो ओवुलेशन की बात कर रहे हैं ना, इसको हम कहते हैं फर्टाइल विंडो। और ये जब मैं आपको मेंस्ट्रुअल साइकिल पढ़ाऊंगा ना, तो मैं आपको ये बड़ी कुलिये की बात बताऊंगा कि अगर आपके पास कोई कपल आता है और आप उसको गाइड करना चाहते हैं कि अगर वो माँ बाप नहीं बन रहा तो आप उसको कैसे गाइड करोगे, ये मैं आपको सारा बताऊंगा कि जो गायनाकोलॉजिस्ट होती है ये चार पांच हजार रुपया किस चीज का ले लेती है। मैंने खुद, अ, हॉस्पिटल में प्रैक्टिस किया और मेरे सामने वो दो दो हजार फीस ले लेती थी सिर्फ ये इस ये फर्टाइल विंडो के बारे में बताने का, ठीक है। तो ये गायनाकोलॉजिस्ट काफी पाकिस्तान में अमीर हैं, बल्कि पूरी दुनिया में गायनाकोलॉजिस्ट आर वेरी रिच। तो खैर इसको छोड़ते हैं, ये मैं सारा आपको बताऊंगा। फिलहाल जो आज की क्लास है, आज की क्लास embryology पे है। मैं दोबारा कह रहा हूँ, आज की क्लास embryology पे, सिर्फ embryology का क्लियर करें, बाकी हर बात आपको बताऊंगा। गायनी, गायनाकोलॉजी मैंने अच्छे से पढ़ी हुई है, इंशाल्लाह आपको मैं कहीं पे लैग नहीं होने दूंगा। गायनाकोलॉजी का आपको हंड्रेड परसेंट नॉलेज मिलेगा, लेकिन सिर्फ थोड़ा सा वेट करें। ओके, हम embryonic disc, bilaminar embryonic disc, और बाईलैमिनर एम्ब्रियोनिक डिस्क किस स्ट्रक्चर से बनी थी मुझे बताना जरा, मैं भूल गया हूँ। जो बाईलैमिनर एम्ब्रियोनिक डिस्क किस स्ट्रक्चर से बनी थी, शाबाश जल्दी बताएं। बाईलैमिनर एम्ब्रियोनिक डिस्क किस स्ट्रक्चर से बनी थी? एपी से? डॉक्टर समीना एपी से नहीं बनी थी, एपी हाइपो से नहीं, नहीं नहीं नहीं, किस स्ट्रक्चर से बनी थी? बाईलैमिनर डिस्क किस स्ट्रक्चर से बनी थी? यस डॉक्टर एमन आबिद शाबाश, ये inner cell mass, inner cell mass से बनी थी। अल्लाह के बंदो, इनर सेल मैस से बनी थी, जो कि किसका पार्ट था? ब्लास्टोसिस्ट का पार्ट था। और इसकी टू लेयर्स होती हैं, epiblast and hypoblast, epiblast and hypoblast. उसके बाद हम आगे चलते हैं, जब तीन हफ्ते गुजरते हैं तो तीन हफ्ते में क्या आता है, ट्राई लैमिनर एम्ब्रियोनिक डिस्क बनती है, जिसको हम कहते हैं गैस्ट्रुलेशन। और एपीब्लास्ट, उसने यही लाइन लिखी हुई है कि जो एपीब्लास्ट होती है इसमें एक इन्वेजिनेशन बनती है, इसमें एक गड़ा सा बनता है, इसमें एक गड़ा सा बनता है जिसको हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक, जिसको हम क्या कहते हैं, प्रिमिटिव स्ट्रीक। और इसकी तीन लेयर्स होती हैं, एंडोडर्म, मेसोडर्म और एक्टोडर्म। अब आप कहते हैं कि यार पढ़ तो लिया लेकिन समझ नहीं आई, अब मैं आपको समझाता हूँ ये चीज। तो हमने यहाँ पे इसको छोड़ा था ना प्रिमिटिव स्ट्रीक पे, मैंने कहा था कि प्रिमिटिव स्ट्रीक क्या होती है कि फर्ज करो this is your, this is your epiblast, तो इसके ऊपर क्या बनेगा, एक गड़ा सा बनेगा जिसको हम कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, प्रिमिटिव स्ट्रीक। ये जो प्रिमिटिव स्ट्रीक होती है ये एपी और हाइपोब्लास्ट को डिफरेंशिएट कर देती है। ये क्या करती है, ये एपी और हाइपरब्लास्ट को अलग अलग कर देती है। काफी ज्यादा सेल्स इसकी तरफ मूव करते हैं, इधर से मूव करते हैं, मतलब इधर ना काफी ज्यादा चेंजेस आते हैं। वो हमने चेंजेस नहीं पढ़ने, सिर्फ आपने कॉन्सेप्ट क्लियर करना है कि जब प्रिमिटिव स्ट्रीक बनती है ना, जब दो हफ्ते या तीन हफ्ते गुजर जाते हैं तो प्रिमिटिव स्ट्रीक बनती है, तो क्या आता है, जो एपी, जो आप, आपकी ये ब्लू वाली थी ये क्या है, एपीब्लास्ट है। एपीब्लास्ट ऊपर की तरफ उठ जाती है और ये जो गड़ा सा बना है it is primitive streak, और जो हाइपोब्लास्ट है वो थोड़ी नीचे की तरफ हो जाती है। इनके दरमियान जो ऊपर से एपीब्लास्ट से कुछ सेल्स आपके दरमियान में आ जाते हैं। देखो जो एपीब्लास्ट है उस काफी ज्यादा सेल्स उस दरमियान में आ जाते हैं, और ये जो दरमियान में सेल्स आते हैं ये क्या करते हैं, ये तीन लेयर्स बना देते हैं। ऊपर वाले को एक्टोडर्म कहते हैं, दरमियान वाले को मीजोडर्म कहते हैं, और नी-, सबसे नीचे वाले को हम कहते हैं एंडोडर्म। तो अभी तक आपने ये बात सीखी कि जब दो हफ्ते गुजरते हैं तो ट्राई ट्राई लैमिनर डिस्क बनती है, ठीक है। ट्राई लैमिनर, जब दो हफ्ते गुजरते हैं तो बाई लैमिनर, जिसमें हैप्पी और हाइपोब्लास्ट होते हैं। लेकिन जब तीन हफ्ते गुजरते हैं तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। और आप बचपन से ये पढ़ते आ रहे हो, बचपन से खैर कैसे क्या एफएससी से पढ़ते आ रहे हो कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, लेकिन आज तक आपको I hope कि ये समझ नहीं आया होगा कि ये यार ये होते क्या हैं, कहाँ से आते हैं। <coughs> लेकिन आज के बाद आपको ये समझ आ गया है कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म कैसे बनते हैं। दोबारा सुनिए, मैं एक दफा इसको रिपीट भी कर देता हूँ। क्या होता है कि जो एपीब्लास्ट है इसमें एक गड़ा सा बनता है जिसको हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक, और उस प्रिमिटिव स्ट्रीक और एपीब्लास्ट से काफी ज्यादा सेल्स नीचे की तरफ माइग्रेट करते हैं। नीचे की तरफ क्या करते हैं, माइग्रेट करते हैं। और जब ये माइग्रेट करते हैं तो ये एपी और हाइपो, एपी और हाइपो के दरमियान आ जाते हैं। और ये जो दरमियान में उसने रेड से बनाया हुआ है इसको हम कहते हैं मीजोडर्म। ये, ये कैसे बना है, it is due to migration of cells. जब सेल्स ने माइग्रेट किया तो क्या बनी, मीजोडर्म। अब जब तीन हफ्ते गुजरते हैं तो इसको हम कहते हैं ट्राई लैमिनर। इसको हम क्या कहते हैं, ट्राई लैमिनर। कि इसकी क्या है, तीन लेयर्स हैं, ट्राई लैमिनर, ऊपर वाली एंड एक्टो, दरमियान वाली मीजो, नीचे वाली endo, ecto meso and endo. बहुत सिंपल है। उसके बाद जब क्या हुआ, तीन हफ्ते गुजरे तो उसने यही बातें लिखी हुई हैं कि क्या बनती है, ट्राई लैमिनर एम्ब्रियोनिक डिस्क बनती है। और ये जो सारा अभी हमने प्रोसेस पढ़ा है जिसमें तीन लेयर्स बनी है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं गैस्ट्रुलेशन। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, गैस्ट्रुलेशन। उसमें उसने यही बात लिखी हुई है कि एपीब्लास्ट क्या करता है, इन्वेजिनेट करता है, इन्वेजिनेट करता है थ्रू प्रिमिटिव स्ट्रीक, उसकी तीन लेयर्स बन जाती हैं। उसके अलावा एक notochord arises from the mid line of the mesoderm and induces, and induces overlying ectoderm to become the neural plate which give rise to neural tube. ये सारी चीजें इसने लिखी हैं। अब इसको हम समझते हैं। देखो आप अपनी बुक पे ना एक डायग्राम बनाओ, मैं आपको बना के दिखाता हूँ। ऊपर क्या है, ऊपर क्या है जी, ऊपर आपकी है एक्टोडर्म। ऊपर क्या है, एक्टोडर्म है। और एक्टोडर्म क्या है, फर्ज करो कि एक्टोडर्म में ये क्या है, it is primitive streak. अब ये जो मैं डायग्राम है इसको आपने लाजमी बना लेना वरना आपको समझ नहीं आएगी। देखो जो आपकी एक्टोडर्म है, this is ectoderm, और एक्टोडर्म के ये वाला क्या है, ये जो गड़ा है इसको हम कहते हैं प्रिमिटिव स्ट्रीक। इसको हम क्या कहते हैं, प्रिमिटिव स्ट्रीक। ये प्रिमिटिव स्ट्रीक की तो समझ आ गई थी ना, ओके। अब क्या हुआ कि प्रिमिटिव स्ट्रीक से कुछ सेल्स माइग्रेट किए नीचे की तरफ और उन्होंने दरमियान में एक लेयर बना दी जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं मीजोडर्म, मीजोडर्म कहते हैं। और मीजोडर्म में दरमियान में एक ट्यूब सी बनती है जिसको हम कहते हैं नोटोकोड, जिसको हम कहते हैं नोटोकोड। और जो आपकी रीढ़ की हड्डी है, जो आपकी रीढ़ की हड्डी है, ये किससे मिल, किससे बनी है, नोटोकोड से बनी है। नोटोकोड, नोटोकोड किसको बनाती है, वर्टिब्रल कॉलम को। इसको हम पढ़ेंगे कि कौन सी लेयर किस चीज को बनाती है, ये बड़े इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, लेकिन फिलहाल कॉन्सेप्ट समझें। ऊपर क्या है, एक्टोडर्म है। ऊपर क्या है, एक्टोडर्म है। ये क्या है, मीजोडर्म है। और मीजोडर्म के दरमियान में क्या बनता है, नोटोकोड। नोटोकोड क्या बनाता है, वर्टिब्रल कॉलम। और नीचे वाली जो लेयर है उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे एंडोडर्म। उसको हम क्या कहेंगे, endoderm. Endoderm, mesoderm and ectoderm, endoderm, mesoderm and ectoderm. अब एक्टोडर्म में क्या बनी, प्रिमिटिव स्ट्रीक बनी। प्रिमिटिव स्ट्रीक ने क्या किया, गड़ा सा बना दिया। गड़े के बाद क्या हुआ, काफी सेल्स नीचे की तरफ मूव किया जिन्होंने क्या बनाया, मीजोडर्म। जब मीजोडर्म बनी तो इसके दरमियान में एक ट्यूब बनी जिसको हम कहते हैं नोटोकोड। नोटोकोड क्या बनाती है, हमारी रीढ़ की हड्डी बनाती है जिसको हम कहते हैं वर्टिब्रल कॉलम। जो सबसे नीचे वाली लेयर होगी इसको हम क्या कहेंगे, एंडोडर्म। जिस जो सबसे नीचे वाली लेयर होगी इसको हम क्या कहेंगे, एंडोडर्म कहेंगे, एंडोडर्म कहेंगे। अब बताएं इस यहाँ ट्राइलैमिनर डिस्क की समझ आई है कि तीन लेयर्स कैसे बन गई हैं? जल्दी बताएं, जल्दी बताएं, जल्दी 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 जल्दी। ओके जी, समझ आ गई है, डॉक्टर समीना को समझ आ चुकी है, बाकी भी बता दें। चलें जी, डॉक्टर महा, डॉक्टर काशिफ मंजूर, डॉक्टर बहजाद को भी समझ आ गई है। बहजाद ऐसे मेरे कजन का भी नाम है। खैर समझ आ चुकी है जी सबको। ओके जी, हम आगे चलते हैं और आगे है जी वीक फोर। जब वीक फोर स्टार्ट होता है, जब वीक फोर स्टार्ट होता है तो क्या होता है, जब चौथा हफ्ता स्टार्ट होता है तो जो जो बंदा होता है, जो फीटस है, उसका दिल धड़कना स्टार्ट हो जाता है। जो एम्ब्रो है उसका जो हार्ट है वो धड़कना स्टार्ट हो जाता है। तो चूंकि दिल के कितने खाने होते हैं, दिल के चार खाने होते हैं, इसलिए अल्लाह ताला ने चार शादियों की इजाजत दी है। तो खैर मजाक कर रहा हूँ। दिल के कितने खाने होते हैं? चार खाने होते हैं, फोर चैम्बर्स होते हैं। तो जो दिल धड़कना कब स्टार्ट होता है? दिल धड़कना चौथे हफ्ते से स्टार्ट हो जाता है। मतलब कि अगर जो बेबी फर्टिलाइजेशन के चौथे हफ्ते के बा, बाद ही वो क्या होता है, उसका दिल धड़कना स्टार्ट हो जाता है। Cardiac activity visible by transvaginal ultrasound. Transvaginal ultrasound के बारे में बता दूं कि ये अल्ट्रासाउंड की एक टेक्निक है जिसमें हम एक ना एक डिवाइस होता है उसको वजाइना के अंदर इंसर्ट करते हैं और उससे फिर हम अल्ट्रासाउंड करते हैं। और ये काफी अच्छी टेक्निक है, पाकिस्तान में काफी ज्यादा कॉमनली है, बल्कि पूरी दुनिया में काफी कॉमनली ये यूज होती है ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड। तो वो ये कह रहा है कि ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड से हम दिल की धड़कन को सुन सकते हैं। और upper and lower bud limbs, जो upper and lower limb bud मतलब कि जो उसके हाथ और पाँव के बड्स होंगे। देखो कोई भी ऑर्गन जब बनता है ना तो सबसे पहले उसका बड बनता है, छोटा सा एक ना उभार सा बनता है, उसको हम कहते हैं बड। तो जहां से हमारे, चूंकि हमारे चार लिम्स हैं, दो हाथ दो पाँव, तो चार हो गए टोटल। तो जब चार, चूंकि चार लिम्स हैं तो चार लिम्स में क्या होगा कि जो उसके बड्स होंगे वो क्या होंगे, अपर एंड लोअर जो बड्स हैं वो बिगिन टू फॉर्म। ओके, उसके बाद आपका जो आठवां वीक जब होता है तो जेनिटीलिया, ठीक है, जो जो फीमेल है, जो मतलब मेल है वो मेल बन जाएगा, जो फीमेल है वो फीमेल बन जाएगा। मतलब कि उसने बताने की ये कोशिश किया है कि जेनिटेलिया है वो male and female characteristics pronounced genitalia, genitalia कि एट वीक से आपने याद रखना कि क्या होता है, जो जेनिटेलिया होता है वो उसकी आ, हमें पता चल रहा होता है कि आया कि ये मेल है या फीमेल है, आया कि ये मेल है या फीमेल है। तो I hope कि आपको ये बातें समझ आ चुकी हैं। इससे पहले कि जिनके पास पुराना एडिशन है वो मुझे क्वेश्चन की बौछार कर दें, जो नए एडिशन पे बातें नहीं लिखी हुई पुराने एडिशन पे लिखी है वो मैं आपको बता देता हूँ, टेंशन नहीं लेनी। आ, मैं आ, दोनों बुक्स को देखता होता हूँ, पुराने और नए एडिशन को देखता हूँ, तो जो नए एडिशन पे बातें नहीं लिखी हुई वो जो पुराने एडिशन पे लिखी है वो मैं आपको बता देता हूँ। और लेकिन जब first aid अपडेट हुई थी तो उसके बाद वो बातें नहीं लिखी हुई, तो मैं आपको वो पढ़ा देता हूँ। उसमें उसने ये लिखा हुआ है, उसमें अल्लाह के बंदो उसने क्या लिखा हुआ है, उसने लिखा हुआ है जो तीन, जब तीन से आठ हफ्ते गुजरते हैं, ठीक है, जब क्या होता है तीन से आठ हफ्ते गुजरते हैं वीक, ठीक है, जब क्या होता है जब फर्टिलाइजेशन को तीन से आठ हफ्ते गुजर जाते हैं तो क्या होता है, जब फर्टिलाइजेशन को क्या होता है तीन से आठ हफ्ते गुजरते हैं तो क्या होता है न्यूरल ट्यूब बनती है। अब ये न्यूरल ट्यूब क्या है, आपने याद रखना है जो हमारी प्रिमिटिव स्ट्रीक थी ना, फर्ज करो कि ये क्या है एपिब्लास्ट है और इसमें क्या बना था एक गड़ा सा बना था, तो इसमें ए, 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 जो ये जो गड़ा होता है ये एक ट्यूब बन जाता है जिसको हम कहते हैं न्यूरल ट्यूब। जो आपका दिमाग है, जो आपकी स्पाइनल कॉर्ड है वो न्यूरल ट्यूब से बनती है। इसको हम पढ़ेंगे, टेंशन नहीं लेनी, अगले पेज पे यही लिखा हुआ है। न्यूरल ट्यूब कब बनती है, तीन से आठ हफ्तों के दरमियान बनती है।
उसके अलावा neural tube formed by ectoderm and closes by four week और ऑर्गेनोजेनेसिस, यस बहुत इंपॉर्टेंट बात कि जब जो तीन से आठ हफ्ते होते हैं ना, ये बहुत अहम होते हैं। जो बेबी के तीन से आठ हफ्ते होते हैं, इनमें ऑर्गेनोजेनेसिस, ऑर्गन फॉर्मेशन हो रही होती है। ऑर्गेनोजेनेसिस इसमें क्या हो रही होती है, ऑर्गेनोजेनेसिस हो रही होती है, इसमें ऑर्गन फॉर्मेशन हो रही होती है। और इसमें इसमें जो बेबी होता है वो एक्सट्रीमली वो एक्सट्रीमली ससेप्टेबल होता है, मतलब कि उसमें हम कोई भी उस उसके साथ कोई पंगा लेंगे, कोई भी टेराटोजन, टेराटोजन हम कहते हैं ऐसी ड्रग्स, ऐसी चीजें जो कि बच्चे के लिए या बेबी के लिए खतरनाक है। अगर हम कोई भी ड्रग्स देंगे तो बेबी को पे फौरन उसका इफेक्ट आएगा। तो जो तीन से आठ हफ्ते होते हैं ये बहुत क्रूशियल होते हैं प्रेगनेंसी में, हमने कोई भी पंगा नहीं लेना होता बेबी के साथ, वरना अगर हम पंगा लेंगे तो फिर बड़े मसाइल का सामना करना पड़ेगा। वो अभी हम पढ़ते हैं, अभी हम पढ़ते हैं। तो क्या होगा, they are susceptible to teratogens. तीन से आठ हफ्ते क्या होते हैं, ससेप्टेबल होते हैं टेराटोजेंस पे, टेराटोजेंस पे ससेप्टेबल होते हैं। उसके अलावा उसने ये लिखा हुआ है, हाँ बस इसमें ये लिखा हुआ है। उसके बाद फोर वीक का लिखा हुआ है कि चूंकि जो दिल होता है उसके चार खाने होते हैं, तो उस, आ, क्या होगा कि कार्डियक एक्टिविटी आपको कब नजर आएगी, वीक फोर पर नजर आएगी। उसके अलावा जब आठ हफ्ते गुजरते हैं तो जो जेनिटेलिया होता है वो मेल और फीमेल का करेक्टरिस्टिक का हमें मिल जाता है कि भाई ये मेल है या फीमेल है। और उस लेकिन जो पुराना एडिशन है उसमें टेंथ वीक पे लिखा हुआ है कि नए एडिशन में आठ एट वीक पे लिखा हुआ है, और जो जो पुराना एडिशन है उसमें टेंथ वीक पे लिखा हुआ है। एम क्या है, ऐसे केमिकल्स हैं जो कि क्या है आपके बेबी के लिए खतरनाक है, टेराटोजेंस, ठीक है, टेराटोजेंस। अब इन टेराटोजेंस को हम पढ़ते हैं, लेकिन इसको पढ़ने से पहले पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ। जो बेबी का होता है थ्री टू एट वीक, ठीक है, जब बेबी को कितने हफ्ते गुजर जाते हैं फर्टिलाइजेशन को, तीन से आठ हफ्ते गुजरते हैं। तो अभी हमने पढ़ा कि तीन से आठ हफ्तों में क्या होती है, इसको बुक पे लिखना लाजमी। जब तीन से आठ हफ्ते में गुजरते हैं तो क्या होती है, ऑर्गेनोजेनेसिस, ऑर्गन्स बनते हैं, ऑर्गेनोजेनेसिस होती है, ऑर्गेनोजेनेसिस होती है। अब क्या होगा, अगर कोई लेडी है, अगर कोई लेडी है, अगर वो टेराटोजन लेती है, अगर कोई लेडी है और वो टेराटोजन लेती है, कब लेती है, जब वो प्रेग्नेंट है थ्री टू एट वीक, मतलब उसकी प्रेगनेंसी, उसकी फर्टिलाइजेशन को कितने हफ्ते गुजर गए हैं, तीन से आठ हफ्ते गुजर गए हैं। तो क्या होगा कि ऑर्गन उसमें क्या होगा, ऑर्गन बनेगा ही नहीं, नो ऑर्गन, क्योंकि ऑर्गन बनना स्टार्ट कब होते हैं, तीन से आठ हफ्तों के दरमियान बनने होते हैं, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बनना स्टार्ट होता है ऑर्गन। तो अगर तीन से आठ हफ्तों में अगर बेबी कोई टेराटोजन लेती है, अगर कोई बेबी टेराटोजन लेती है तो ऑर्गन नहीं बनेगा, ठीक है, ऑर्गन नहीं बनेगा। फर्ज करें मैं आपको मिसाल देता हूं, अगर एक बेबी एस इनहिबिटर लेती है, तो हमने अभी अभी अल्लाह के बंदों दो तीन दिन पहले renalsystem में पढ़ा था कि जो एस इनहिबिटर है ये क्या करते हैं, एक तो पोर्टर सीक्वेंस करवाते हैं और क्या कराते हैं, ये किडनी रीनल एजेनेसिस करवाते हैं। तो अगर एक एक खतून है, वो जब वो जब वो क्या होगी, जब वो प्रेग्नेंट है तीन से आठ हफ्तों में, तो अगर वो एस इनहिबिटर लेगी तो उसमें क्या होगी, रीनल एजेनेसिस होगी। उसमें क्या होगी, रीनल एजेनेसिस, जो ऑर्गन होगा वो सिरे से नहीं बनेगा। लेकिन अगर क्या है, अगर वो तीन हफ्तों से पहले लेती है, फर्ज करें कि उस अभी उसकी फर्टिलाइजेशन को तीन हफ्ते नहीं गुजरे, एक हफ्ता गुजरा है, दो हफ्ते गुजरे हैं, तो क्या होगा, या तो क्या हो जाएगा, अबॉर्शन हो जाएगा, या तो क्या होगा, बेबी इम्प्लांट ही नहीं होगा, या तो क्या हो जाएगा, अगर वो टेराटोजन तीन या तीन से आठ हफ्तों से पहले लेती है तो उसका क्या हो जाएगा, अबॉर्शन हो जाएगा, या तो अबॉर्शन हो जाएगा या कोई इफेक्ट नहीं आएगा। इसको हम कहते हैं all or none, all or none. या तो पूरे का पूरा ही जो बेबी है वो जाया हो जाएगा, या फिर क्या आएगा, कोई भी उसको बेबी को मसला नहीं होगा, ऑल आर नन, ठीक है। या तो सारे का सारा बेबी अबॉर्ट हो जाएगा, या फिर क्या होगा, उसका कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आएगा। अगर वो एम्ब्रियोनिक पीरियड, इस ये जो तीन से आठ हफ्ते होते हैं इसको हम कहते हैं embryonic period, embryonic period, embryonic period, तीन से आठ जो हफ्ते होते हैं इसको हम कहते हैं एम्ब्रियोनिक पीरियड। और तीन से आठ हफ्तों के बाद आपका स्टार्ट होता है फीटल पीरियड, ठीक है। तीन से आठ हफ्तों के बाद आपका स्टार्ट होता है क्या, फीटल पीरियड। और फीटल पीरियड में अगर वो अगर वो क्या करती है, अगर वो खातून फीटल पीरियड में कोई टेराटोजन लेती है, अगर वो फीटल पीरियड में कोई टेराटोजन लेती है तो क्या होगा, ऑर्गन तो बनेगा, ऑर्गन तो बनेगा, लेकिन वो अब नॉर्मल ऑर्गन बनेगा, ठीक है, अब नॉर्मल ऑर्गन बनेगा। तो इस हम कहानी को जरा समराइज करते हैं। अब नॉर्मल ऑर्गन, अगर एक खातून है, ठीक है, अगर एक खातून है और वो क्या करती है, वो कोई टेराटोजन लेती है, कोई भी टेराटोजन, अभी हम पढ़ते हैं कौन कौन से टेराटोजन होते हैं। अगर वो टेराटोजन लेती है एम्ब्रियोनिक पीरियड में, एम्ब्रियोनिक पीरियड कौन सा होता है, three to eight week, three to eight week होता है। और अगर वो एम्ब्रियोनिक पीरियड में कोई टेराटोजन लेती है तो उसका जो ऑर्गन है, क्योंकि एम्ब्रियोनिक पीरियड में आपकी ऑर्गेनोजेनेसिस हो रही होती है, ऑर्गन बनते हैं, अगर वो थ्री से तीन से आठ हफ्तों के दरमियान कोई टेराटोजन लेती है तो ऑर्गन सिरे से नहीं बनेगा, ऑर्गन मिस होगा। जैसे मैंने मिसाल दी कि अगर वो एस इनहिबिटर ले रही है प्रेग्नेंट लेडी तीन से आठ हफ्तों के दरमियान, तो क्या होगा, उसको रीनल एजेनेसिस होगी, उसको क्या होगी, रीनल एजेनेसिस, उसकी किडनी नहीं होगी, उसकी किडनी नहीं बनेगी। लेकिन अगर वो क्या करती है, अगर वो एम्ब्रियोनिक पीरियड से पहले लेती है तो क्या होगा, फर्ज करो कि यहाँ पे फर्स्ट वीक में लेती है, सेकंड वीक में लेती है, तो क्या होगा, या तो उसका बेबी अबॉर्ट हो जाएगा, बे, बेबी बेबी का क्या हो जाएगा, अबॉर्शन हो जाएगा, या फिर क्या होगा, बेबी पे कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा, बेबी बिल्कुल हेल्दी होगा। लेकिन अगर अगर वो फीटल पीरियड में लेती है, और फीटल पीरियड कब होता है हमारा, तकरीबन सेवन टू एट वीक के बाद स्टार्ट होता है, ठीक है, ये डिफरेंट है, लेकिन आपने याद रखना है कि जब आठ एम्ब्रियोनिक पीरियड के बाद आपका कौन सा पीरियड आता है, फीटल पीरियड। अगर वो फीटल पीरियड में लेती है तो ऑर्गन तो बनेगा लेकिन वो अबनॉर्मल होगा। फर्ज करें अगर वो किडनी है तो किडनी अबनॉर्मल होगी, किडनी क्या होगी, अबनॉर्मल होगी, हॉर्स शू किडनी हो सकती है, डिफरेंट किडनीज हो सकती हैं। तो मुझे बताएं इसकी समझ आई है, ये जो मैंने बात बताई है बहुत अहम बात है ये वाली कि अगर वो एम्ब्रियोनिक पीरियड में लेती है तो ऑर्गन सिरे से नहीं बनेगा, अगर उससे पहले लेती है तो अबॉर्शन हो जाएगा या कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। अगर वो उसके बाद लेती है तो क्या होगा, ऑर्गन तो बनेगा, ऑर्गन प्रेजेंट होगा लेकिन अब नॉर्मल ऑर्गन होगा, ठीक हो गया। तो इसको आपने लाजमी देखना है। उसके बाद हम आगे देखते हैं, अब हम स्टार्ट करते हैं कि हम।